नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सरोज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं सरसों वाली फ़िश करी की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। मैं आज आपको अपने गांव के तरीके से बनाना सिखाऊंगी, बहुत ही आसान तरीके से। तो आप सभी से ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिया है प्यासी मच्छी, इसे मैंने अच्छे से दो तीन पानी धो लिया है। इसकी जगह आप कोई भी मच्छी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, आप कोई भी मछली ले लीजिए। सबसे पहले इसको हम मैरिनेट करेंगे। मैं ले रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही में डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैंने पहले ही बना के रखा था। यहाँ मैंने डाल दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे। अब यहीं पर डाल देंगे हम नमक। नमक आप पहले ही डाल दीजिएगा, मैं भूल गई थी। तो यहीं पर नमक डाल देंगे आधी चम्मच और सारे मसालों को अच्छे से मिला लेंगे, मच्छी के साथ कोट कर देंगे। ये देखिए मैंने सारे मछली को अच्छे से मसालों के साथ कोट कर दिया है। इसे रखेंगे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर, ताकि मसाले अच्छे से कोट हो जाए। फिर इसे साइड में रखते हैं। तब तक हम मसाला तैयार करेंगे। तो ग्राइंडिंग जार लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है हरी मिर्च, एक चम्मच सरसों, साबुत धनिया, काली मिर्च और जीरा। आप चाहें तो जीरा या काली मिर्च धनिया का पाउडर ले सकते हैं, पर जो मसाले हम पीस के बनाते हैं उसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पर मैंने लिया है बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ। लहसुन की क्वान्टिटी हमें थोड़ा ज़्यादा रखनी है। अब थोड़ा सा इसको हम पानी डालेंगे। अब पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है। हमारा जो पेस्ट है तैयार हो चुका है मसाले के लिए। हमारे मच्छी को भी दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। गैस में मैंने तेल रख दिया है, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो हमारा तेल गर्म है, इसमें डालेंगे अपने हम मच्छी को। थोड़ा सा सावधानी से डालें, तेल के छींटे आपके हाथ के ऊपर आ सकते हैं। एक एक करके अपनी मच्छी को हम डाल देंगे। यहाँ मैंने मछली को डाल दिया है। अब एक साइड से क्रिस्पी होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। जैसे ही मच्छी एक साइड फ्राई हो जाएगी इसको हम पलट देंगे सावधानी से और दोनों साइड से इसको हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने इसे पलट दिया है। अब दूसरी साइड भी अच्छे से फ्राई होने देंगे। ये देखिए हमारी मछली जो है फ्राई हो चुकी है। अब इसको हम निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। इसको एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। ऐसे ही सारी मछली को हम निकाल लेंगे।
और सेम प्रोसेस से अपना हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे, सारी मच्छी को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर ऐसे ही सारे मच्छी को तेल में डाल देंगे। यहाँ पर मछली को डाल दिया है। अब इसको भी अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक मछली जो हमारी अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाती, अच्छे से पक नहीं जाती। ये देखिए मछली को मैंने फ्राई कर लिया है, कलर चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन आज हम ग्रेवी वाली मच्छी बनाएंगे। ऐसे ही बाकी मच्छी को भी हम फ्राई कर लेंगे। अब इसकी हम ग्रेवी बनाएंगे। तेल थोड़ा ज़्यादा था तो मैंने निकाल लिया है। अब इसमें हम तड़का लगाएंगे। तड़का मैंने यहाँ पर लिया है पंचफोरन। हमारे यहाँ इस पंचफोरन बोलते हैं जिसमें सरसों होता है, सौंफ होता है, जीरा, अजवाइन, कलौंजी, तो सारे मसाले इसमें मिक्स होते हैं, तो इसे हमारे यहाँ पंचफोरन बोलते हैं। साथ में सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता डाल देंगे और मसाले को थोड़ा चटकने देंगे। जैसे मसाले थोड़े भून जाएंगे हम यहीं पे डाल देंगे टमाटर। दो टमाटर को मैंने पहले ही काट लिया था। साथ ही में डालेंगे अपना हम मसाला जो पेस्ट मैंने बना के रखा था, सारे मसालों को यहीं पे डाल देंगे। साथ ही में डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक, ताकि टमाटर साथ में जल्दी सॉफ्ट हो जाए। टमाटर जो है नमक डालने से जल्दी गल जाते हैं। यहीं पर डालेंगे हम हल्दी पाउडर, साथ ही में डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी पीसा है, मैं पर मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। ग्राइंडिंग जार को थोड़ा धो के डाल देंगे ताकि मसाले जो है वेस्ट ना हो। और सारे मसालों को अच्छे से हम लो टू मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। ये देखिए धीरे धीरे जो है टमाटर सॉफ्ट होने लगे हैं। इनको बीच बीच में हम मैश करते रहेंगे और लगातार चलाते हुए इसे हम भूनेंगे मसालों को। ये देखिए हमारा मसाला जो है बहुत ही अच्छे से भून चुका है, टमाटर भी गल चुके हैं। तो ये हम ऐड करेंगे पानी। पानी आप अपनी ग्रेवी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितनी आपको गाढ़ी या पतली चाहिए। ये मैंने पानी डाल दिया है। अब ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे। जैसे हमारी ग्रेवी में उबाल आ जाएगा, ये देखिए ग्रेवी में बहुत अच्छा उबाल आ चुका है। मैंने एक दो मिनट के लिए उबाल लिया था। ये भी डालेंगे अपना हम मछली जो मैंने फ्राई करके रखा था। मछली डालने के बाद हमें ज़्यादा नहीं उबालना जाए क्योंकि मछली भी पकी हुई है, अपना ग्रेवी भी अच्छे से पक चुका है। तो दो से तीन मिनट ही उबालेंगे। ग्रेवी को हम थोड़ी गाढ़ी होने तक पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है हमें। यहाँ मैंने मछली को डाल दिया है। अब इसे अच्छे से हम पकने देंगे, सिर्फ दो से तीन मिनट तो वेट करेंगे।
ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं, मैंने हाई फ्लेम पकाया है। ग्रेवी जो है पहले से थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। ठंडा होने के बाद थोड़ी और गाढ़ी होगी तो हमें और नहीं पकाना है। ये भी डाल देंगे हम आधी चम्मच गरम मसाला, साथ में बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक मिनट और पका लेंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ हमें इसे एक मिनट ही पकाना है। एक मिनट बाद हम गैस को बंद करेंगे तो यहाँ पर हमारा सरसों वाला फ़िश करी बन के तैयार है। तो आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो ये देखिए, आप इसे रोटी और चावल के साथ गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ये देखिए, दस मिनट बाद ग्रेवी जो है पहले से काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब देख सकते हैं मछली जो है दिखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी होता है। तो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। एक बार मेरे तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटे का बटन दबाते जाएँ ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों, अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलती है फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।